मेरे दोस्त, आज शुरू करने जा रहे हैं झारखंड जीके प्रैक्टिस सेट टू। वन दे चुका हूँ और फिफ्टीन फिफ्टीन क्वेश्चन जो है करवा रहा हूँ, ठीक है। पंद्रह पंद्रह क्वेश्चन रहेंगे और हमेशा इजी टू हार्ड चल रहे हैं। बहुत ईजी है पहला पार्ट, दूसरा पार्ट भी ईजी है, फिर तीसरा हार्ड आएगा, उसी तरह सारे हार्ड आएंगे। देखिए डेली टाइम रहेगा पाँच बजे शाम में, ठीक है, याद रखिएगा। आज थोड़ा सा लेट अपलोड होगा, इसके लिए क्षमा चाहेंगे। और Nalin academy को हमेशा सब्सक्राइब और लाइक करिएगा और hundred percent easy to hard question मिलेंगे अगर आप झारखंड तैयारी कर रहे हैं तो। और टॉप क्वेश्चन मतलब टॉप क्वेश्चन पंद्रह पंद्रह रहेंगे, डेली चलेगा ये, पाँच बजे डेली अपलोड हो जाएगा। बस आपका सपोर्ट और सब्सक्राइब बना रहा तो डेली चलेगा। इसका विश्लेषण भी आपको साथ में दिया जाएगा। चलेगा तो पहला क्वेश्चन से शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, फटाफट चलते हैं कि झारखंड की स्थापना दिवस कब है। तो झारखंड की स्थापना दिवस तो आप डायरेक्ट याद रखिएगा कि पंद्रह नवंबर, ठीक है, पंद्रह नवंबर दो हज़ार को हुआ था, बिहार से अलग हुआ था। तो यहाँ पे आप याद रखिएगा पंद्रह नवंबर, जो ऑप्शन नंबर बी लगाए होंगे वो सही लगाएंगे, याद रखिएगा। चलिएगा थोड़े सा और जूम कर देता हूँ, है ना। यहाँ पे चलिएगा, यहाँ पे देखिएगा सत्रहवां प्रश्न की बात करते हैं। सत्रहवां प्रश्न है, पंद्रह प्रश्न तक हो चुका था, पंद्रह के बाद सोलह सत्रह हुआ है ना, याद रखिएगा। तो झारखंड बनते समय राज्य में कितने जिले थे? तो जब झारखंड बन रहा था तो याद रखिएगा अठारह जिले थे। जो ऑप्शन नंबर ए लगाएंगे वो सही लगाएंगे, याद रखिएगा अठारह जिले थे, ये ध्यान रखिएगा। लेकिन एक चीज़ ध्यान रखिएगा कि अठारह जिले हैं, वर्तमान में कितने जन जिले हैं? ट्वेंटी फोर जिले हैं। क्योंकि चलिए इसके बारे में थोड़ी जानकारी ले लेते हैं, कौन कौन है झारखंड में जिले, चौबीस जिले, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए, पहला है आपका रांची, दूसरा है गुमला, पश्चिम सिंह पश्चिमी सिंहभूम है, गिरिडीह है, पलामू है, लातेहार है, गढ़वा है और सिमडेगा है, दुमका है, चतरा है, पूर्व सिंह सिंहभूम है। देखिए पश्चिमी सिंहभूम, पूर्वी सिंहभूम, हजारीबाग है तेरहवा, बारहवा, तेरहवा है बोकारो और चौदहवा जो है फोर्टीन जो है सरायकेला या खरवा बोलते हैं, दोनों है, याद रखिएगा। आगे चलेंगे पंद्रहवा, ठीक है, पंद्रहवा जिला है झारखंड का क्या? खुट्टी। ये देखिए खुट्टी, याद रखिएगा। देवघर सोलहवा है, जो कि हम लोग जाते हैं भोले बाबा से मिलने, गुड गुड डाडा गुड डड्डा बोलते हैं, ठीक है। सत्रहवा है साहिबगंज, जहाँ से गंगा सिर्फ एकमात्र ऐसा जगह है झारखंड का जो जिससे गंगा गुजरती है, बस इतना ध्यान रखिएगा, मतलब इसी राज्य से और कहीं से नहीं। धनबाद, जामताड़ा, पकूड़, लोहरदगा, कोडरमा और रामगढ़, बस इतना ध्यान रखना है। तो याद रखिएगा चौबीस जिले हैं, ये हमेशा याद रखिएगा। तो पूछेगा कि वर्तमान में कितने जिले हैं, तो चौबीस जिले हैं झारखंड के, लेकिन जब बन रहा था उस समय अठारह जिले थे, याद रखिएगा, ठीक है। बहुत ईजी क्वेश्चन था ना, आप ध्यान दीजिएगा। चलिएगा आगे आगे ओहो हो हो, स्क्रीनशॉट लिया गया, एक मिनट सही है, हाँ चलिए यहाँ पे चलिएगा, इसे थोड़ा सा मिटा देता हूँ, आप लोग चीटिंग कर लेते हैं, आपके इजी के लिए पीडीएफ भेजता हूँ, आप आंसर चलिए ऐसे ही छुपा दूंगा, है ना। तो भी चलिएगा, झारखंड में छोटा नागपुर टेनेसी कानून किस वर्ष बनाया गया, बताइएगा। ये बुक जो झारखंड का बुक है ना, जो कि थंबनेल में लगा रहेगा, उसको देखिएगा, बहुत ईजी क्वेश्चन है, बहुत अच्छा बुक है और उससे सबसे ज़्यादा क्वेश्चन लड़ा था, याद रखिएगा, लेकिन पेपर लीक होने की वजह से गड़बड़ हो गई। मैं क्वेश्चन लड़ा था इसी बुक से, सब लोग इसी बुक से पढ़ते हैं, ये मैं भी जानता हूँ, इसलिए उसे वन लाइनर के रूप में मैंने कन्वर्ट किया है, याद रखिएगा कि आपको आसानी हो तो बताइएगा। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी जो लगाएंगे 1908, वो सही लगाएंगे, याद रखिएगा अठारहवां प्रश्न का। चलिए इसके बारे में थोड़ी जानकारी ले लेते हैं। इसके बारे में जानकारी क्या लेना है कि छोटा नागपुर जो है एक्ट जो है 1908 में, याद रखिएगा, इस एक्ट के तहत क्या हुआ था कि आदिवासियों के खिलाफ शोषण और भेदभाव के खिलाफ बिरसा मुंडा द्वारा किए गए संघर्ष के फलस्वरूप 1908 में छोटा नागपुर किराएदार किराएदारी अधिनियम पारित हुआ था। क्या हुआ था? किराएदारी अधिनियम पारित हुआ था। याद रखिएगा किन के कारण? बिरसा मुंडा के खिलाफ के आंदोलन हुआ था। बिरसा मुंडा के मतलब भेदभाव हो रहा था, शोषण हो रहा था आदिवासियों के खिलाफ, तो इसके लिए वो ये एक्ट बना था, याद रखिएगा। चलिएगा, इसमें जो है आपको पूरा डिटेल मैं दे दिया हूँ, याद रखिएगा, नीचे की ओर दिखा दूंगा। यहाँ पे देखिएगा, झारखंड में सर्वाधिक महिला साक्षरता वाला जिला कौन सा है? तो आप जानते हैं साक्षरता वाली बात करेंगे तो हम अपने रांची को याद रखिएगा। तो रांची जो है सबसे सर्वाधिक साक्षरता वाला जिला है, याद रखिएगा, और महिलाओं के लिए तो बहुत ज़्यादा है। चलिए तो इसमें देखते हैं कि इसके बारे में थोड़ा डिटेल फटाफट चलते हैं, इसमें टाइम वेस्ट ना करेंगे, आपको पीडीएफ मिल जाएगा, याद रखिएगा। teligram को ज्वाइन कर लीजिएगा, लिंक दिया रहेगा DESCRIPTION में। राज्य का शा-, शासकीय नाम क्या है? झारखंड है। स्थापना कब हुआ था? 15 नवंबर 2000 को। स्थापना दिवस 15 नवंबर को मनाते हैं। राजधानी इसकी झारखंड की रांची है। चलिए एकदम पूरा आपको एकदम फटाफट कर देते हैं इसको खत्म, है ना। आगे चलेंगे, उपराजधानी दुमका है, उच्च न्यायालय रांची है, और क्वेश्चन है याद रखिएगा। राजकीय भाषा क्या है? हिंदी है। कहाँ का? झारखंड का, याद रखिएगा। द्वितीय राजकीय भाषा क्या है? उर्दू है। जैसे बिहार में भी हिंदी उर्दू है, उसी तरह झारखंड में भी हिंदी उर्दू है। यहाँ पे थोड़ी सी और जानकारी लेते हैं। अब यहाँ पे अन्य भाषा कौन कौन सी है? संथाली है, एकदम याद रखिएगा, बंगला है, मुंडारी है, मुंडारी सब जो है भाषा है, याद रखिएगा। मुंडारी सब जो है क्या है? भाषा है, याद रखिएगा। और हो भी है, नागापुरिया है, नागापुरिया नागपुर पठार है, याद रखिएगा। नागौर खोर खोरहटा, खोरहटा, यहाँ पे देखिए खोरठा भी बोलते हैं, ऐसे खोठा बोलते हैं, खोरहटा कर दिया है, खोहटा बोलते हैं, ठीक है। तो ये भी है भाषा है, याद रखिएगा झारखंड का। पंच परगनिया, ये भी एक भाषा है, याद रखिएगा। राजकीय पशु अगर पूछते हैं आपसे झारखंड से, अगर ऑनलाइन चाहते हैं तो ऑनलाइन भी आएगा, बस आप सपोर्ट करिएगा। हाथी है, याद रखिए हाथी का वैज्ञानिक नाम क्या है आप देख सकते हैं, इस पर ज़्यादा ध्यान देने की आवश्यकता नहीं है। राजकीय पक्षी की बात करेंगे तो राजकीय पक्षी कौन सा है? कोयल है, याद रखिए झारखंड का, इसका वैज्ञानिक नाम आपके बगल में है, याद रखिए। राजकीय पक्षी की बात करें साल है, राजकीय पक्षी सॉरी राजकीय वृक्ष की बात करते हैं, पक्षी पढ़ लिया मैंने, वृक्ष, पक्षी तो अभी मैंने बताया कोयल, और वृक्ष की बात करेंगे तो हम लोग पढ़ेंगे शाल, शाल है, याद रखिएगा। राजकीय पशु की बात करते हैं, राजकीय पशु कौन सा है झारखंड का? तो पलाश है। जब ऑनलाइन पढ़ाऊंगा तो इसका वैज्ञानिक नाम क्या क्या है ये सब मैं तो धीरे में बताऊंगा। प्रतीक चिन्ह की अगर बात करें, प्रतीक चिन्ह होना चाहिए ना, सबका होता है। तो झारखंड का प्रतीक चिन्ह की बात करें, झारखंड का एक नया प्रतीक चिन्ह का आकार जो है गोलाकार है, याद रखिएगा गोलाकार है, जो विकास के प्रति सूचक होता है, याद रखिएगा गोलाकार। चलिए झारखंड की अगर थोड़ा सा देखें प्रशासनिक एवं जो होता है या भौगोलिक एवं प्रशासनिक जो होते हैं परिचय करते हैं हम लोग थोड़े झारखंड के बारे में, ठीक है। तो चलिए देखिएगा, ध्यान से देखिएगा, ठीक है। इसमें देखिए भौगोलिक अगर आपसे पूछ रहा है भौगोलिक अवस्थिति जो है क्या है, तो भारत से के उत्तर पूर्व में है, मतलब नॉर्थ ईस्ट में है, याद रखिएगा। पूछेगा कि झारखंड कहाँ है भाई, तो नॉर्थ ईस्ट में है, ये जरूर ध्यान रखिएगा। पूछता है अक्षांशीय विस्तार कितना है, तो देखिए अक्षांशीय विस्तार याद रखना होगा इक्कीस डिग्री फिफ्टी एट मिनट से लेके पच्चीस डिग्री अठारह मिनट उत्तरी अक्षांश में है। मैप देखिएगा ना तो समझ में आएगा, बोलिएगा तो मैं पढ़ा दूंगा, ठीक है, वो भी मस्ती के साथ, कुल के साथ। आगे चलेंगे देशांतरीय विस्तार की बात करते हैं। तो देशांतरीय विस्तार देखिए अक्षांशीय विस्तार कितना है झारखंड का, इक्कीस से लेके इक्कीस से फिफ्टी एट, इक्कीस फिफ्टी एट से लेके ट्वेंटी फाइव अठारह उत्तरी अक्षांश तक बताता है। और देशांतरीय अगर बात करें, देशांतरीय मतलब इसकी बात करते हैं ऐसे ऐसे की, है ना, तो याद रखिएगा तिरासी डिग्री तो है ही, तिरासी डिग्री बाईस मिनट है, लेके सत्ताईस डिग्री फिफ्टी सेवन जो है पूर्वी देशांतर है, याद रखिएगा। उत्तरी में देख लिए आप, अब पूर्वी में देख लिए, और इसे जब पढ़ाऊंगा ऑनलाइन तो और भी क्लियर करवा दूंगा और मॉक टेस्ट भी होगा। राज्य का ज्यामितिक आकार पूछेगा तो चतुर्भुज आकार है, कैसा है? चतुर्भुज है। तो बताइएगा बिहार का कैसा है, मैंने बता चुका हूँ, बताइएगा। आगे चलेंगे, भारत के भूगोल कुल भौगोलिक क्षेत्र में राज्य का भाग कितना है, तो देखिए राज्य के भाग करेंगे ना तो दो दशमलव चार दो प्रतिशत है, याद रखिएगा, दो दशमलव चार दो प्रतिशत है, याद रखेंगे। आगे चलेंगे, राज्य की लंबाई कितनी है, तो राज्य की लंबाई की अगर बात करें तो उत्तर से दक्षिण में साढ़े मतलब कहते हैं तीन सौ अस्सी किमी है, याद रखिएगा। कितना है? तीन सौ अस्सी किमी है, ये ध्यान रखना है। राज्य की चौड़ाई अगर पूछे तो राज्य की चौड़ाई का नाम पूछ रहा है, पूरब से पश्चिम की ओर पूछ रहा है, पूरब से पश्चिम की ओर पूछ रहा है, ठीक है, पूरब से पश्चिम की ओर पूछ रहा है, नॉर्थ से सॉरी ईस्ट से लेके वेस्ट में पूछ रहा है, तो कितना है? चार सौ तिरसठ किमी है, याद रखिएगा। ये सब देख लीजिएगा, खाली याद मत कीजिएगा, ठीक है।
जैसे राज्यों के, राज्यों से सटे राज्यों की संख्या कितनी है तो देखिए, अगर झारखंड का मैप देखिएगा ना आप तो जैसे अभी हम, मैंने मैप नहीं दिखाया है, दिखा दूँगा एक बार, बना दूँगा उस पर वीडियो मैप पे झारखंड और बिहार पे, बहुत ईजी क्वेश्चन है, बहुत अच्छा से याद हो जाएगा आपको। जैसे देखिए, अगर आपसे पूछे कि राज्य से सटे राज्य तो पाँच राज्य हैं हम झारखंड से। कौन कौन है? तो सबसे पहले तो आप याद रखिए बिहार से अलग हुआ था, इसलिए याद रखिए पंद्रह नवंबर दो हज़ार को, इसलिए बिहार तो पक्का है। उड़ीसा भी रहेगा क्योंकि भाई इसी के साथ था, उड़ीसा भी। पश्चिम बंगाल तो पक्का रहेगा क्योंकि पश्चिम बंगाल से बिहार है, बिहार से फिर झारखंड है। मतलब इसी तरह अलग अगर आप याद रखिएगा ना तो आपको याद हो जाएगा। जैसे बिहार है, उड़ीसा, पश्चिम बंगाल, छत्तीसगढ़ भी है, उससे झारखंड से सटा हुआ उत्तर प्रदेश तो मत बोलिए, उत्तर प्रदेश भी चिपका हुआ है, मतलब पड़ोसी है। राष्ट्र सटे हुए संख्या पूछेगा राज्यों का तो आप बता दीजिएगा ये पाँच होते हैं, बिहार, उड़ीसा, पश्चिम बंगाल, छत्तीसगढ़, उत्तर प्रदेश। अगर पूछे राज्य के जिलों की बात करें तो चौबीस है, आप जानते हैं वर्तमान में शुरू में अठारह था, अब वर्तमान में इसी पे तो सवाल बना था। बिहार से सटे झारखंड के जिले कितने जिले कितने हैं? अब देखिए ये सवाल पूछता है कि बिहार, आप अगर बिहार से अलग हुआ है भाई तो बिहार से तो कोई ना कोई जिला तो सटा होगा, कौन जिला? तो साहिबगंज तो सबसे पहले बिहार से सटा हुआ है जो कि झारखंड का हिस्सा है। गोड्डाट, गोड्डाट बोलते हैं, गोड्डा बोलते भी हैं, गोड्डा और गोड्डाट भी बोलते हैं, तो ये भी हमारा बिहार से सटा हुआ है। दुमका भी सटा हुआ, देवघर तो भाई सटा ही हुआ है, जैसे एंटर लीजिएगा देवघर भी चले जाएगा। गिरिडीह की बात करें, कोडरमा, हजारीबाग, चतरा, पलामू और गढ़वा, ये सब जो हैं बिहार से चिपके हुए हैं। उसी तरह उत्तर प्रदेश से चिपके रहेंगे। तो उत्तर प्रदेश से अगर बात करें, उत्तर प्रदेश से सटे राज्य, तो सिर्फ एकमात्र एक राज्य है, वो है, सॉरी एक जिला है, सॉरी राज्य मैं बोल रहा हूँ, सॉरी सॉरी, उत्तर प्रदेश से सटे अगर पूछ दे झारखंड से तो मैप देखिएगा तो समझिएगा गढ़वा ही है एकमात्र जो है चिपका हुआ है। चिपका हुआ मतलब, चिपका हुआ मतलब सटा हुआ है कि वो उत्तर प्रदेश से पड़ोसी मान के चलिएगा। तो झारखंड का जिला गढ़वा जो है उत्तर प्रदेश से सटा हुआ है, लेकिन दस जिले जो हैं सिर्फ सबसे ज़्यादा झारखंड से सटे हुए हैं, क्योंकि झारखंड जो है बिहार जो है से अलग हुआ था झारखंड, इसलिए दस जिला जो है झारखंड का वो बिहार से सटा हुआ है, ये ध्यान रखिएगा। उसी तरह समझ जाइएगा झारखंड से जब सटा हुआ बिहार का, तो बिहार का कोई भी जिला तो सटा होगा, वो भी तो दस गो है कि नहीं, ऐसे याद कर सकते हैं। दस को नहीं कमी होगा, याद रखिएगा सात होगा, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। ऊपर जब बिहार पढ़ाएँगे तो बता देंगे। छत्तीसगढ़ से सटे झारखंड के जिले अगर बात करें तो देखिए उत्तर प्रदेश से तो एक ही है गढ़वा, छत्तीसगढ़ से चार हैं, याद रखिएगा छत्तीसगढ़ से चार हैं, कौन कौन? गढ़वा तो है ही, याद रखिएगा दोनों से है, उत्तर प्रदेश और गढ़वा। लातेहार है, गुमला है और सिमडेगा, ये चार जिले जो हैं आपको छत्तीसगढ़ से चिपके रहेंगे, याद रखिएगा चिपके रहते हैं, ऐसे याद करिएगा तो ज़्यादा याद होगा। अब उड़ीसा से सटे, क्योंकि उड़ीसा से है, पाँच, पाँच जिला है, मतलब पाँच ऐसा राज्य है जो कि झारखंड से सटे हुए हैं। तो पाँच जिले में से झारखंड का कौन सा ऐसा जिला है जो कि उड़ीसा से, उड़ीसा राज्य से चिपका हुआ है? तो कौन चार है? सिमडेगा, पश्चिम सिंहभूम, सरायकेला और पूर्वी सिंहभूम। पश्चिमी सिंहभूम और पूर्वी सिंहभूम जो है उड़ीसा से चिपका हुआ है। ये हमेशा याद करने का अपना अपना तरीका है। अब जैसे कि बिहार से दस चिपके हुए थे, मतलब दस जिले जो हैं बिहार से चिपके हुए हैं, मतलब झारखंड का, उसी तरह पश्चिम बंगाल से भी सटे हुए झारखंड का जिला कितने हैं? दस। जैसे पूर्व सिंहभूम भी है, पूर्व पूर्व जो सिंहभूम है वो तो उड़ीसा से चिपका हुआ था ही, लेकिन झारखंड से भी सॉरी बंगाल से भी चिपका हुआ है, याद रखिएगा। सरायकेला भी बंगाल से चिपका हुआ है, रांची तो चिपका ही हुआ है, याद रखिएगा। रामगढ़ भी चिपका हुआ है, बोकारो, धनबाद, जामतारा, दुमका और पकुड़, पाकुड़, पाकुड़ या साहिबगंज, ये सब जो हैं चिपके हुए हैं पश्चिम बंगाल से, जो कि बिहार से भी चिपके हुए हैं लगभग दस जिले। किसके? झारखंड के। अब देखिए यहाँ पे अब सवाल बनता है राज्य का सबसे पश्चिमी जिला कौन सा है? तो गढ़वा है, जो कि उत्तर प्रदेश से भी लगता है। सिर्फ एकमात्र ऐसा झारखंड का जिला है जो कि आपको यूपी से चिपकता है। क्या होता है? चिपक जाता है, याद रखिएगा। ठीक है, आगे चलेंगे। राज्य का सबसे उत्तरी राज्य जो है, उत्तरी जिला जो है सबसे उत्तरी, मतलब नॉर्थ में, पश्चिम में तो गढ़वा है, नॉर्थ में कौन है? साहिबगंज, जो कि आपको ये जो है एकमात्र ऐसा जिला है झारखंड का जिसमें गंगा जी का प्रवेश है, याद रखिएगा। आगे चलेंगे, सबसे ज़्यादा जो है, सबसे ज़्यादा अगर कहें, मतलब कहने का मतलब सबसे दक्षिणी क्षेत्र की बात करते हैं तो दक्षिणी नॉर्थ में तो आप जान गए साहिबगंज, और पश्चिम में वेस्ट में आप चढ़ गए गढ़वा, ठीक है, याद रखिएगा। और अगर दक्षिण में बात करें, दक्षिण में मतलब साउथ में अगर बात करें तो साउथ में है हमारा पश्चिम, पी से पश्चिम और सी से सिंहभूम, याद रखिए पश्चिम सिंहभूम है दक्षिण में, याद रखिएगा। ठीक है, आगे चलें, क्षेत्रफल की दृष्टि से राज्य का जो है देश में स्थान कितना है? तो पंद्रहवां है, जैसे बिहार का बारहवां है, उसी तरह झारखंड का पंद्रहवां है, याद रखिएगा। प्रखंडों यहाँ पे देखिएगा, प्रमंडलों की संख्या अगर आपसे पूछे तो क्या बताइएगा? पाँच है प्रमंडलों। और सबसे बड़ा प्रमंडल क्षेत्र फल के हिसाब से छोटा नागपुर, क्योंकि पाँच है, छोटा नागपुर, दक्षिण छोटा नागपुर, संथाल परगना, पलामू, कोल्हाना, ये जो है पाँच है प्रमंडलों की संख्या। और सबसे बड़ा प्रमंडल क्षेत्रफल के हिसाब से अगर पूछे तो उत्तर, उत्तरी छोटा नागपुर बताइएगा। और सबसे छोटा अगर प्रमंडल पूछेगा, प्रमंडल क्षेत्रफल के हिसाब से तो पलामू सबसे छोटा है, ये ध्यान रखिएगा। आगे चलेंगे, सबसे बड़ा जिला अगर पूछे झारखंड का तो क्या बताइएगा क्षेत्रफल के हिसाब से? तो पश्चिमी सिंहभूम है। और सबसे छोटा जिला अगर पूछ रहे आपसे क्षेत्रफल के हिसाब से तो रामगढ़ है, ये बता दिएगा। राज्य की जलवायु क्या है? तो राज्य की जलवायु अगर आपसे पूछे तो मानसूनी है, उष्णकटिबंधीय मानसून है, याद रखिएगा।
औसत वार्षिक वर्षा क्या है? तो 140 सेंटीमीटर है। मुख्य फ़सल क्या है? तो मुख्य फ़सल है धान है, याद रखिएगा। अधिकतम तापमान क्या है? तो थ्री एट डिग्री सेल्सियस नब्बे फ़ारेनहाइट है, याद रखिएगा। आगे चलेंगे, न्यूनतम तापमान क्या है? तो न्यूनतम तापमान की अगर बात करें तो 10 डिग्री सेल्सियस 50 डिग्री एफ़ है, याद रखिएगा। आगे चलेंगे, कुल वन भूमि क्या है? तो कुल वन भूमि की अगर पूछे तो तेईस तेईस पाँच पाँच तीन वर्ग किमी में है, उनतीस दशमलव पाँच प्रतिशत में है, याद रखिएगा। अनुमंडलों की संख्या प्रमंडल की संख्या पढ़ लिया, अनुमंडल की संख्या तैंतालीस है। और प्रखंडों की संख्या अगर पूछे, प्रखंडों की संख्या अगर पूछ दे आपसे तो 260 बताइएगा, याद रखिएगा। नगर निगमों की संख्या अगर पूछे, नगर निगम में झारखंड की बात हो रही है तो पाँच है, जिसमें रांची हमारा आता है, धनबाद आता है, देवघर आता है, चा चौसा आता है, चास बोलते हैं, और जमशेदपुर तो आता ही है, याद रखिएगा। जिला परिषदों की संख्या अगर पूछे तो चौबीस बताइएगा झारखंड का। जिला परिषदों के सदस्यों की संख्या अगर झारखंड पूछ रहा है तो चार सौ पैंतालीस चार सौ पैंतालीस बताइएगा। पंचायतों की संख्या अगर झारखंड में पूछे तो चौवालीस तेईस बताइएगा, याद रखिएगा। आगे चलेंगे, आगे है कि स्थलबद्ध जिलों की संख्या दूसरे राज्य से सटे नहीं है, वो क्या होंगे? तो लोहरदगा और खूंटी जो है कोई जिला जो है दूसरे राज्य से सटे हुए नहीं है, लोहरदगा और खूंटी। यानी कि दो राज्यों से सटे जिलों की संख्या कौन सी है बताइएगा। तो दो राज्यों से सटे जिलों के नाम बताइएगा। तो दो राज्यों से सटे जिलों की संख्या जो है याद रखिएगा साहिबगंज, दुमका जो कि बिहार और पश्चिम बंगाल से सटा हुआ है, दो जिला याद रखिएगा झारखंड का। सिमडेगा जो है छत्तीसगढ़ उड़ीसा से सटा हुआ है, याद रखिएगा। सरायकेला खरवा जो है पूर्वी सिंहभूम से और उड़ीसा और पश्चिम बंगाल से चिपका हुआ है, याद रखिएगा। तो ये सब आपको मैप देखिएगा तो समझ में आएगा। अभी इसको पीडीएफ सामने रखिएगा और मैप भी सामने देखिएगा, आपको याद हो जाएगा। तीन राज्यों से सटा हुआ जिला कौन सा है? तो गढ़वा, जो कि बिहार, उत्तर प्रदेश और छत्तीसगढ़ तीनों से सटा हुआ है। जिस सिर्फ उत्तर प्रदेश जो है झारखंड क्या एक ही जिला से चिपका हुआ है, उसका नाम है गढ़वा। राष्ट्र का राजमार्ग की कुल संख्या कितनी है ये पूछ रहा है, तो कुल संख्या की लंबाई पूछ रहा है तो थ्री वन एट फोर किमी होता है, याद रखिएगा। राजकीय राजमार्ग को की कुल लंबाई कितनी है? तो सिक्स एट एट ज़ीरो है, याद रखिएगा। ठीक है, प्राथमिक विद्यालयों की संख्या कितनी है याद रखिएगा, तो याद रखिए टू फाइव थ्री एट नाइन है, याद रखेंगे। आगे चलेंगे, इस तरह से आप ये वीडियो को जरूर देख लीजिएगा, पीडीएफ आपको हम ये दे देंगे। चलते हैं अगला क्वेश्चन, जब डिटेल पढ़ाएँगे उस पर ज़्यादा चर्चा करेंगे, है ना। चलेगा, तो आगे बताइए हुंडरू जलप्रपात किस राज्य में है? तो याद रखिए रांची में है, यहाँ पे देख सकते हैं ऑप्शन नंबर ए जो लगाएँगे वो सही लगाएँगे, रांची में है हुंडरू जलप्रपात। झारखंड राज्य के प्रथम मुख्यमंत्री का नाम क्या है? तो देखिए झारखंड राज्य के प्रथम मुख्यमंत्री की बात करते हैं तो हम जानते हैं बाबूलाल मरांडी। बाबूलाल मरांडी जी हैं, याद रखिए ऑप्शन नंबर बी जो है सही आंसर है। चलिए इनके बारे में थोड़ी जानकारी जरूरी है क्योंकि झारखंड के पूर्व भारत, झारखंड पूर्व भारत का एक राज्य है, आप जानते हैं, जिसकी स्थापना 15 नवंबर 2000 को हुआ था, ये आप जानते हैं।
इसके प्रथम जब स्थापना हो उसी समय बना था, तो इसके प्रथम मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी हैं, लेकिन और याद रखिएगा कि प्रथम राज्यपाल का भी चर्चा करेगा, तो इसीलिए मैंने लिख दिया यहाँ पे प्रभात कुमार थे। याद रखिएगा कौन थे? प्रभात कुमार थे, बाबूलाल मरांडी और प्रभात कुमार प्रथम राज्यपाल थे, मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी हैं झारखंड के, याद रखिएगा प्रथम। अब वर्तमान में कौन है बताइएगा? चतरा टाना भगत ने किस वर्ष शुद्ध आंदोलन की शुरुआत की? शुद्धि आंदोलन ऐसे बोला जाता है, तो उसकी शुरुआत है उन्नीस सौ जो है फोर्टीन, उन्नीस सौ चौदह में, याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, इस पर ज़्यादा डिटेल नहीं चलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं तो मैथन जल विद्युत केंद्र झारखंड के किस जिले में स्थित है बताइएगा? तो धनबाद में है मैथन, घूमिए जाके, ठीक है मैथन। चलिएगा आगे चलते हैं। झारखंड में अनुसूचित जातियों का प्रतिशत कितना है? झारखंड में अनुसूचित जातियों का प्रतिशत कितना है? तो बारह दशमलव एक प्रतिशत है, याद रखिएगा। झारखंड में चावल अनुसंधान, फास्ट चलेंगे अब, ठीक है। झारखंड में चावल अनुसंधान केंद्र किस राज्य जिले में स्थित है? तो चावल के लिए अगर पूछे तो हजारीबाग में है, याद रखिएगा। आगे चलेंगे छब्बीसवां प्रश्न, फास्ट चल रहे हैं, ठीक है। झारखंड का शिमला किसे कहा जाता है? अरे शिमला जहाँ कहता है, जानते हैं हम किसको? रांची को। झारखंड का शिमला अगर पूछ देना तो रांची को। आप एक बार रहिए और सोइएगा तो ना मजा आएगा सोने में, याद रखिएगा, ठीक है। आगे चलेंगे, रांची विश्वविद्यालय की स्थापना किस वर्ष हुआ था? तो रांची विश्वविद्यालय की स्थापना याद रखिएगा 1960 में हुआ था, ये आप देख रहे हैं। तो 1960 में ऑप्शन नंबर बी जो लगाएंगे वो सही लगाएंगे, याद रखिएगा। चलिएगा अट्ठाईसवां प्रश्न की बात करते हैं। अट्ठाईसवां प्रश्न है हमारे सामने, हमारे सामने अट्ठाईसवां प्रश्न है। अट्ठाईसवां प्रश्न को बताइए, गंगा नदी झारखंड के किस जिले में बहती है? तो आप जानते हैं, एक ही बात मैं बोलूंगा, साहिबगंज, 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 बस इसी जगह अभी पढ़े हैं हम जस्ट, मैंने उस पर ज़्यादा टाइम दिया है क्योंकि आपको याद हो जाए। झारखंड में पुलिस मैनुअल किस वर्ष लागू हुआ था? पुलिस मैनुअल जो अगर पूछते हैं तो कब लागू हुआ था? अठारह सौ इकसठ में हुआ था, बस इतना ध्यान रखिएगा। Option number A, option number A. आगे चलेंगे, तीस प्रश्न, तीसवां प्रश्न है, झारखंड में एकमात्र कृषि विश्वविद्यालय बिरसा कृषि विश्वविद्यालय की स्थापना कब हुई थी? तो याद रखिएगा 1980 में हुआ था, बस 1980 में हुआ था, 1980 में, 1980 में, ठीक है। अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ सब्सक्राइब और लाइक कीजिएगा। आज के लिए इतना ही, आपके लिए मैं इतना मेहनत कर रहा हूँ। और अगर आप चाहते हैं कि सजेशन के साथ, डिटेल के साथ आपको अगर ऐसा क्वेश्चन लाऊं तो प्लीज़ सब्सक्राइब और लाइक कीजिएगा, क्योंकि मैंने एक समझिए कि बहुत मेहनत से लाने की कोशिश करता हूँ और वही कंटेंट लाता हूँ जो कि आपको हंड्रेड परसेंट रिजल्ट दे सके और हंड्रेड परसेंट पक्का देगा। आप क्वेश्चन मिला के देख लीजिए, कहीं से भी उठा कर दे दीजिए या कोई भी प्रैक्टिस सेट उठा के देखिए, मेरा अगर क्वेश्चन नहीं मिलता है, मैं वादा कर सकता हूं कि अगर पंद्रह में दस क्वेश्चन नहीं मिलेंगे तो कोई क्वेश्चन नहीं मिलेगा, ये मैं कर सकता हूं। अगर झारखंड का उठा के देखना चाहते हैं या कोई भी प्रैक्टिस सेट मैं करा रहा हूँ, क्वेश्चन जरूर मिलेगा, दस क्वेश्चन मिलेगा। जय हिंद, जय भारत। अच्छा लगे तो प्लीज़ सब्सक्राइब लाइक करना ना भूलेंगे।